Pawan Singh Bhojpuri industries में जिस तरीके से आसनसोल का टिकट वापस करते हैं और उसके बाद तमाम तरीके के सोशल मीडिया पे उनका जो है न्यूज़ चलने लगता है, Pawan Singh को ट्रोल किया जाने लग जाता है। लेकिन इसी बीच में मुन्ना सिंह एक गाना लेकर के आते हैं कि पवन भैया को सांसद बनाना है। आप स्क्रीन पे जो है एक वीडियो देख रहे होंगे, एक जो है पोस्टर देख रहे होंगे, वही इनका वीडियो है। और ये चैनल पे आप जाइएगा, मुन्ना सिंह सर्च करिएगा, वहाँ पे आपको ये वीडियो मिल जाएगा और वहाँ पे आप जा करके इस वीडियो को देख सकते हैं। जिस तरीके से Pawan Singh के लिए इन्होंने वीडियो बनाया है, जो इन्होंने गाना बनाया है अपने आप में ही ज़बरदस्त तरीके का गाना है। तमाम तरीके का Pawan Singh के लिए गाना बनाया गया, लेकिन जो ये गाना बनाया है कि सांसद बनाना है पवन भैया को, कुछ हट के देने का काम किए हैं। तमाम तरीके का गाना सोशल मीडिया पे आता है, तमाम तरीके का अश्लील गाना भी आता है, लेकिन पवन भैया के लिए गाना लेकर के आते हैं मुन्ना जी और अपने आप में जो है ज़बरदस्त तरीके का गाना है। और एक बात बता देते हैं आपको कि कहीं ना कहीं Pawan Singh को जब ट्रोल किया जा रहा था बंगलिया सॉन्ग को लेकर के, तो Pawan Singh भी इस चीज़ को लेकर के दुविधा में पड़ गए थे कि आखिर मैं किस तरीके का गाना गा दिया हूं कि मुझे जो है सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जाने लगा। लेकिन जो हमारे गायक हैं नीचे से जो आदर्श मानते हैं Pawan Singh को, जैसे मुन्ना जी भी हमको लगता है कि आदर्श मानते होंगे, तो कहीं ना कहीं उनके दिल में उनके लिए इतनी इज्जत सम्मान और ऐसे कलाकारों के लिए होती है कि वो आपके लिए गाना गाते हैं, बढ़िया सा मैसेज देते हैं कि पवन भैया को सांसद बनाना है। और भी तमाम तरीके का पवन भैया भौजी के घरे ले आवा, तमाम तरीके के कलाकार जो है गाना गाते हैं और आपके लिए लेकर के आते हैं। आप कम से कम भोजपुरी इंडस्ट्रीज में Pawan Singh अगर खास तरीके से खास चीज़ इस इंटरव्यू को देख रहे हैं तो कम से कम आग्रह है उनसे कि आप कम से कम भोजपुरी को अच्छे दिशा में लेकर जाने का काम करें और ऐसे ऐसे कलाकारों को भी जो है एक भाई आप अच्छा करो, आप प्रोत्साहन दे उसको और आगे ले जाकर ले जाने का काम करें। <clears throat> आप तमाम लोगों से आग्रह है मेरा, जो भी रील्स क्रिएटर हैं, जा करके इस गाने पे रील बनाइए। बहुत ही बढ़िया गाना है, Pawan Singh को सांसद बनाना है और तमाम तरीके का। लेकिन हाँ, एक चीज़ और बता देना चाहेंगे, जिस तरीके से आर के सिंह और Pawan Singh को लेकर के बातें चल रही थी, आरा से आर के सिंह आएंगे, Pawan Singh आएंगे, इन सब तमाम मुद्दों पर भी तमाम तरीके का न्यूज़ चल रहा है। लेकिन क्या सच्चाई है, ये सब चीज़ तमाम लोगों के मन में भी सवाल आ रही होगी कि पता नहीं अभी Pawan Singh आएंगे या फिर आर के सिंह आएंगे, क्या आएंगे, आरा से आएंगे, आरजेडी से आएंगे, बीजेपी से आएंगे। आप लोग मुझे कमेंट जरूर करिएगा कि आखिर वाकई में कौन कहाँ से आ रहा है। मुझे तो अभी तक इसका नॉलेज नहीं है। हाँ, लेकिन एक चीज़ और है कि ज्योति सिंह और Pawan Singh एक, एक हो चुके हैं, इसमें कहीं दो राय नहीं है, सच्चाई है। और आप देख रहे होंगे दोनों लोगों का तस्वीर वीडियो जो है लगातार सोशल मीडिया पे तैरता हुआ दिखाई दे रहा है। और मोन, मोनू जी जो है गाना गा, मुन्ना जी जो गाना गाए हुए हैं, उनसे हम आग्रह करेंगे कि और भी Pawan Singh के लिए कुछ अच्छा अच्छा गाना लेकर के आए और ऐसे ही इंक्रेज करने का काम करें। और Pawan Singh से भी अनुरोध है कि पवन सिंह ज्योति सिंह को जैसे एक्सेप्ट किए हैं वैसे ही जो है हमेशा अपने दिल में रखें और ऐसे ही भोजपुरी में लहराते रहें। देखिए, भोजपुरी इंडस्ट्रीज में तमाम तरीके के गाने आते हैं। Pawan Singh के लिए ही गाना जो है अभद्र तरीके का भी गा दिया जाता है और तमाम तरीके का जो है Pawan Singh खेसारी लाल के लिए भी गाना गा दिया जाता है। लेकिन मुन्ना जी जो है अपने चैनल के माध्यम से जो गाना दिए हैं, पवन भैया के सांसद बनावे के बाद। और एक चीज बता देते हैं, मुन्ना जी को अगर कोई याद नहीं है तो मैं याद दिला दूं कि यही वो मुन्ना जी हैं जिनका गाना जो है बहुत ही ज़्यादा चला था, का हो जवनिया अचार डलबू, इन्हीं का गाना था जो कि लगातार आप लोग ट्रेंड में ला दिए। तो इस गाने को भी आप लोग ऐसे ही बजा करके जो है पवन भैया को सांसद बनाना है, आप लोग बनाइए और बना करके ट्रेंड में लेकर के आइए। वो गाना किसको नहीं याद है, हमको लगता है कि हर लोग जो है अपने दिल में रखा था उस गाने को, का हो जवनिया अचार डलबू, रील भी बना था तमाम तरीके का। इस गाने के ऊपर भी आप लोग रील बनाइए, बना करके जो है इस गाने को भी आप ट्रेंड में लेकर के आइए। और <clears throat> क्या ही कहा जाए, भोजपुरी इंडस्ट्री में तो रोज़ विवाद होता है, रोज़ कुछ ना कुछ होते ही रहता है। हम लोग जो है अपने चैनल के माध्यम से लगातार आप लोगों को भोजपुरी से इंटरेक्ट करने का काम भी करते हैं, जोड़े रखने का काम करते हैं। तो इस वीडियो को आप शेयर भी कर दीजिए और जो भी आ, हमारे रील क्रिएटर हैं इस पे गाना बनाइए, Pawan Singh का लगा करके वीडियो बनाइए, ऑडियो बनाइए और बना करके जो है गाने को ट्रेंड में लेकर के आइए। और जाते जाते क्या कुछ कहें, दर्शक जो है मुझे देख रहे हैं और इस वीडियो के माध्यम से जो भी कहना चाहते हैं हमसे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, डाल सकते हैं। गाना कैसा लगा आपको ये चैनल पर जा करके जब सुने वो भी मुझे कमेंट करिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।